स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Yojna gyan4u में, जहां हम आपके लिए सरकार द्वारा लाई गई नई नई योजनाएं, उनकी अपडेट और सरकारी नौकरियों के बारे में जानकारी देते हैं। आज हम आपके लिए लेके आए हैं सरकारी योजना जिसमें ऐसे कपल को कोर्ट मैरिज के बाद मिलता है ढाई लाख रुपए सरकार की तरफ से। इस योजना के लिए आवेदन करना कैसे है, क्या है यह योजना और इसके लिए कौन-कौन से दस्तावेज होने जरूरी हैं, सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर वे आप हमारे इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ में बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की जानकारी तुरंत मिल सके। गवर्नमेंट स्कीम है, शादीशुदा लोगों को सरकार की तरफ से मिल रहा है ढाई लाख रुपए। जानेंगे आप इसका फ़ायदा कैसे ले सकते हैं। सरकार की ओर से कई ऐसी योजनाएं चलाई जा रही हैं जिसके बारे में ज़्यादातर लोगों को जानकारी नहीं है। सरकार देश में समानता का अधिकार देने और भेदभाव को ख़त्म करने के लिए ही ऐसी योजना चला रही है, जो लोगों के सामाजिक सुरक्षा करने के साथ ही आर्थिक मदद भी देती है। यह योजना अंतरजातीय विवाह प्रमोशन स्कीम यानी कि inter caste marriage promotion scheme है, जो शादीशुदा लोगों को ढाई लाख रुपए तक देती है। अंतरजातीय विवाह प्रमोशन स्कीम का लाभ उठाने के लिए आपके पास मैरिज सर्टिफिकेट होना चाहिए और इस योजना का लाभ उन्हीं लोगों को दिया जाएगा जो एक जाति से दूसरी जाति में शादी करते हैं। यानी कि अगर कोई व्यक्ति जनरल कैटेगरी से है और वह किसी अन्य समुदाय में शादी करता है तो उसे इस योजना का लाभ दिया जाएगा। आइए जानते हैं कि कैसे आप इस योजना का फायदा ले सकते हैं। सरकार अंतरजातीय विवाह प्रमोशन योजना के तहत तभी फायदा देगी जब एक समृद्ध हिंदू और एक अनुसूचित जाति की आपस में शादी हुई है। वहीं हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के तहत शादी के एक वर्ष के अंदर ही रजिस्ट्रेशन कराना होगा। दूसरी शादी करने वाले को इस योजना का लाभ नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा अगर गलत जानकारी दी गई है तो नियम के अनुसार जुर्माना लगाया जाएगा। साथ ही अगर केंद्र और राज्य की दूसरी सरकारी योजनाओं का फायदा उठाया है तो आपको उतनी रकम इस योजना के तहत काट ली जाएगी। आगे जानते हैं कि आपको इस योजना के लिए अप्लाई कैसे करना है। आप अपने क्षेत्र के विधायक और सांसद के पास जाकर इस योजना के तहत अप्लाई करवा सकते हैं। वह आपका आवेदन डॉक्टर अंबेडकर फाउंडेशन को भेज देंगे। इसके साथ ही आप इस योजना के तहत फार्म भरकर राज्य सरकार और जिला कार्यालय को भी दे सकते हैं। उसके बाद जानेंगे कि आपको इसके लिए कौन-कौन से दस्तावेजों की आवश्यकता होगी। आवेदन के साथ जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, मैरिज सर्टिफिकेट, विवाह होने का हलफनामा भी लगाना होगा। इसके साथ ही आपकी पहली शादी है यह प्रूफ करने के लिए जरूरी दस्तावेज भी देना होगा। पति पत्नी को आय प्रमाण पत्र देना अनिवार्य है। इसके अलावा ज्वाइंट बैंक अकाउंट देना होगा ताकि उसमें पैसा आ सके। आवेदन अप्रूव होने के बाद पति पत्नी के खाते में डेढ़ लाख की रकम दी जाएगी और बाकी के एक लाख रुपए की एफडी करा दी जाएगी।
आशा करते हैं कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी और आप इसका फ़ायदा ज़रूर लेंगे। और ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।